आज हम बनाएंगे बहुत ही स्वादिष्ट रोल की रेसिपी। ये रोल til mawa roll है। सर्दियों के लिए बहुत ही खास रेसिपी है। तिल की तासीर गर्म होती है तो ये सर्दियों के लिए फ़ायदेमंद है। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, आइए देखिए इस रेसिपी को कैसे बनाते हैं। यहाँ पे गैस पे एक पैन चढ़ाएंगे और इसमें डालेंगे डेढ़ सौ ग्राम सफ़ेद तिल। कप से नापें तो ये एक कप से थोड़ा सा कम यानी कि दो तिहाई कप तिल है। तिल को हम भून लेंगे। दो से तीन मिनट तक इसे ड्राई रोस्ट करेंगे जिससे कि तिल का कच्चापन ख़त्म हो जाए। बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है, हमें इसका कलर चेंज हो जाने तक नहीं भुनना है। तो बस दो से तीन मिनट तक हमने इसे भुन लिया है। अब ये तिल अच्छे से भुन चुका है तो इसे अलग प्लेट में निकाल लेते हैं ताकि ये ठंडे हो जाए। ठंडे होने के बाद हम इसका पाउडर बना लेंगे। अब यहाँ पे लिया है मिश्री। ये धागे वाली जो मिश्री होती है वो है। आज हम बिना गुड़ बिना चीनी के मिश्री से बनाएंगे ये रेसिपी। तो मिश्री में जो बीच में धागे होते हैं उसे हमें निकाल लेना है। तो यहाँ पे इसे इस तरह से तोड़ लें छोटे-छोटे टुकड़ों में, जिससे कि टुकड़ों में टूटने के बाद इसके जो धागे हैं वो आसानी से निकल जाएंगे। तो बीच में ये देखिए इस तरह के धागे होते हैं, तो इसे निकाल लेंगे। इसके बाद हम सारे मिश्री को मिक्सी के जार में डाल के इसको पीस के इसका पाउडर बनाएंगे। साथ ही इसमें मैंने ऐड कर दिया है दो हरी इलायची, चार बादाम। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से पीस के इसका पाउडर बना लेते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए पाउडर शुगर बनके यहाँ पे तैयार हो चुका है। अब हमारा यहाँ पे तिल भी ठंडा हो चुका है। तिल को ठंडा होने के बाद ही पीसें, हमें इसका एकदम फाइन पाउडर नहीं बनाना है, इसलिए यहाँ पे मैंने दो चम्मच तिल निकाल लिया है। इसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे और बाकी के तिल को मिक्सी के जार में डाल के इसको ग्राइंड कर लेंगे। एकदम फाइन पाउडर नहीं बनाना है, दरदरा रखना है। पल्स मोड पे दो से तीन बार इसे हमने ऐसे ये देखिए दरदरा पीस लिया है। तो अब हम चलते हैं ये रोल मिठाई बनाने के लिए। गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और इसमें डालेंगे एक glass दूध। ये दूध पहले से उबला हुआ है तो हम दूध में उबाल नहीं लाएंगे, बस इसे गर्म कर लेते हैं। तो यहाँ पे दूध अच्छे से गर्म हो चुका है। कोई सा भी दूध ले लें, मैंने यहाँ पे फुल क्रीम दूध लिया है।
अब हम इसमें ऐड कर देंगे पाउडर शुगर जो हमने पीस के रखा था और इसे अच्छे से दूध में मिक्स करते हुए दो मिनट तक पका लेंगे। यहाँ पे हमें दूध को इस समय बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है तो यहाँ पे पाउडर शुगर के मिक्स हो जाने तक हमने इसे पका लिया है। अब हम इसमें डालेंगे milk powder. तो इसमें मैंने एक cup milk powder लिया है और milk powder डाल के इसे तुरंत ही तेज हाथ से चलाते हुए मिक्स करेंगे, नहीं तो milk powder की गुठलियाँ बन जाएँगी। तो यहाँ पे ये देखिए अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है। milk powder की गुठलियाँ सारी ख़त्म हो जानी चाहिए। और अब हम इसमें डाल देते हैं पिसे हुए तिल। तिल का पाउडर भी हमने इसमें डाल दिया है और इसे तुरंत ही मिक्स कर लेंगे। जैसे जैसे ये मिक्स होता जाएगा, ये गाढ़ा होने लगेगा। हमें इसे लगातार चलाते हुए, मिक्स करते हुए पकाना है। तब तक पकाना है जब तक ये डो जैसा ना बन जाए। इसके बाद ही ये रोल बहुत ही अच्छे बन के तैयार होंगे। तो यहाँ पे लो फ्लेम पर हमने इसे मिक्स किया है। ये देखिए, गाढ़ा होने लगा है। गैस का फ्लेम लो रखेंगे। लो फ्लेम पर ये जलेंगे नहीं और अच्छे से मिक्स हो जाएँगे। तो यहाँ पे ये देखिए धीरे धीरे ये कितना गाढ़ा होने लग रहा है। तीन से चार मिनट लगेंगे इसे भुनने में और ये डो बनके तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे अब हम इसे ठंडा होने देते हैं। तो मैंने इसे ऐसे फैला लिया है जिससे कि ये ठंडा हो गया है। पूरी तरह से अभी ठंडा नहीं है, हल्का ठंडा है, इतना कि हम इसे हाथ से छू सकते हैं। तो बस अब हम इसे एक बटर पेपर पे रख देंगे और बटर पेपर पे आप चाहे तो घी या तेल लगा सकते हैं जिससे कि ये चिपकेंगे नहीं, लेकिन मैं इसको इसी तरह से सभी तरफ से ऐसे रोल कर रही हूँ और रोल एकदम चिकना होना चाहिए। बहुत ही आसानी से बन जाता है। ये अभी हल्का गर्म है तो हम अपनी पसंद का इसको शेप दे सकते हैं। बटर पेपर में ऐसे हमने यहाँ पे इसे रोल कर लिया है। रोल करने के बाद हम इसे आधे घंटे तक के लिए फ्रिज में रख देंगे जिससे कि ये अच्छे से टाइट हो जाएगा और सेट हो जाएगा। तो अब हम इसे आधे घंटे तक के लिए फ्रिज में रख देते हैं। अब यहाँ पे ये अच्छे से रोल सेट हो चुका है तो इसे बटर पेपर में से निकाल लेते हैं। बहुत ज़्यादा झंझट नहीं है इस रेसिपी को बनाने के लिए। til mawa roll बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं खाने में, बहुत ही बढ़िया बनी है ये देखिए। अब जो हमने दो चम्मच तिल बचा के रखा था उसे इस तरह से रोल पे लगा देते हैं। मैंने यहाँ पे शुरू में नहीं लगाया है रोल क्योंकि जब ये ठंडा होता है तो इसका कलर चेंज हो जाता है, तो देखने में ये अच्छा लगे इसलिए हम इसे बाद में लगा रहे हैं कट करने से पहले। तिल को अच्छे से कोट कर लिया है रोल पे, अब हम इसे कट करते हैं। बहुत ही आसानी से ये कट हो जाएगा, ये देखिए।
और इसी तरह से हम आधे पौना इंच के चौड़ाई में इसे कट कर लेंगे। मोटा या पतला आप अपने हिसाब से रख ले रोल, मैंने मीडियम ही रखा है। और इस तरह से हम यहाँ पे सारे रोल कट कर लेंगे। बहुत ही सॉफ्ट बने हैं, बहुत ही बढ़िया रोल बने हैं। मैं आपको एक यहाँ पे उठा के दिखाती हूँ। ये देखिए, नज़दीक से देखिए, बहुत ही बढ़िया रोल बने हैं। til mawa roll है, खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट है और सर्दियों के लिए ये बहुत ही खास रेसिपी है। तिल की तासीर गर्म होती है और हमने इसे बिना चीनी, बिना गुड़ के बनाया है, तो बहुत ही बढ़िया एकदम परफेक्ट रोल बनके तैयार हुए हैं। सर्दियों में बिना मावा के आप ये til mawa रोल बनाइए, बिल्कुल खोए वाला टेस्ट है इसका। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।